नमस्कार, हमारा सम्विधान के इस एपिसोड में आपका स्वागत है आज जब मैं स्टूडियो की तरफ कार चला कर आ रही थी और सोच रही थी कि आप से बात करूँगी कि भारत के सम्विधान में क्या मौलिक अधिकार दिये गए है तो उसी वक्त गाड़ी ट्राफिक लाइट पर रुकी और एक छोटा सा बच्चा मेरे पास आया और कहने लग गया कि खाना खाना है भूक लगी है जो भी है आपके पास वो दे दे किसमत की बात थी कि मेरे पास कुछ कैश नहीं था मैंनो उस बच्चे को कहा कि मेरे पास कुछ है नहीं वरना शायद मैं दे देती वो बच्चा बहुत देर तक जित करता रहा फटे कपड़े पहने थे चहरा बहुत जादा मासूम था मैंने अपने विंडो उपर करी गाड़ी आगे बढ़ाई और इस सोच में पढ़ गई कि देश की आजादी को लगभग 75 यर्ज होने आए है भारत के समविधान को जिसे 1950 में लाया गया ये देख कर सोच कर समविधान को लाया गया कि भारत अपने आप में एक बहुत विचित्र देश है जहां पे अलग-अलग तरह के लोग हैं ना सिर्फ उनकी संस्कृतियां अलग है लेकिन उनका एकनॉमिक स्टेटस उनका पुलिटिकल स्टेटस उनका सोशल स्टेटस ये सारे स्टेटिस अलग-अलग है जहां यदि इतिहास की और नजर करें तो पूंजीवादी का दुनिया भर में एक तरह से कहा जाए dominance की कारण जो एक अच्छी चीज हुई वो ये कि individual freedom, individualism, व्यक्तिगत की जो विचारधारा है की व्यक्ति को विशेश माना गया इसको तो एक और तवजू मिला लेकिन समाज में समानता हर किसी व्यक्ति को कम से कम वो basic rights हो जिससे उनकी अभिव्यक्ति का उनके जीवन का विकास हो सके और उनके personalities के जो अलग-अलग आयाम है उनको expression देने का भी मौका मिल सके इस बात को समविधान ने ध्यान रखा समविधान ने भागतीन में अनुच्छेद 12 से लेके अनुच्छेद 35 तक अलग-अलग मौलिक अधिकार दिये हैं तो पहला सवाल तो ये है कि ये मौलिक अधिकार क्या है अलग-अलग तरे के मौलिक अधिकार है और एक एक करके अलग-अलग विडियो में मैं इन सारे मौलिक अधिकारों के बारे में आपको बताऊंगी इसके पहले के जो दो विडियो थे आर्टिकल 12 और आर्टिकल 13 अनुच्छे 12 और 13 इनमें हमने दो चीजें जानी पहली तो ये कि मूल अधिकारों को केवल और केवल राज के विरुद्ध में ही आप मान सकते हैं, डिमांड कर सकते हैं और यदि राज्य या राज्य से सम्मंदित कोई भी और अधर अथॉरिटी जो राज्य का ही कार करती हो, यदि वो कोई भी अथॉरिटी आपके मौलिक अधिकारों का किसी भी प्रकार से हनन करती है, तो आप उसके लिए न्याले जा सकते हैं और जो दूसरी चीज हमने मौलिक अधिकारों के बारे में देखी वो ये, कि मौलिक अधिकार इसलिए महत्वपून है, कि यदि भारत के समविधान के आने के पहले कोई भी कानून ऐसा और भारत में था, जो कि मौलिक अधिकारों का उलंगन करता है, तो उसे असमविधान माना जाएगा और इसके साथ ही सम्विधान के आने के बाद अब कोई भी यही संसद या राज्य सरकार ऐसा कानूर बनाती है जो मौलिक अधिकारों का हनन करती है तो उसे भी न्याईक समिक्षा के तहट असम्विधानिक करार दिया जा सकता है पांच मुख्य तरह के मौलिक अधिकार भारत के सम्विधान में दिये गए एक एक करके अनुछेद के माध्यम से आपको विस्तरत में इस पर समझाओंगी क्या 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 सुप्रीम कोर्ट ने अलग-अलग आर्टिकल्स के अंदर जज्जमेंस दिये हैं कैसे इन्हें इंटर किया है वो भी समझाओंगी लेकिन मुक्य तोर पर पांच मौलिक अधिकार हैं पहला अधिकार समानता का अधिकार मतलब कि भारत के समविधान के आने के बाद किसी भी व्यक्ती वर्ग या समुः के साथ किसी भी प्रकार का discrimination नहीं किया जा सकता अब समानता का क्या मतलब है वो बच्चे जो आज भी रेड लाइट पर भीक मांग रहे हैं वो communities जो economically तो empowered हैं लेकिन आज भी अपने आपको तिरस्कृत महसूस करती हैं क्योंकि उन्हे समाज का हिस्सा उस प्रकार से नहीं माना जाता जी हां मैं बात कर रही हूं transgender की या फिर वो minorities जिनकी sexual preferences आपसे और मुझसे भिन हो सकती हैं जी हां मैं बात कर रही हूं lesbian community की, gay community की क्या इन सब को भी समविधान ने बराबरी का अधिकार दिया इस सवाल का जवाब समझने के लिए article 14 या अनुछे 14 को हमें समझना पड़ेगा लेकिन उसके पहले ये जानियेगा कि article 14 जो है वो एक प्रकार से भारत के समविधान में लोक तंत्र की आधार शीला रखने का काम करता है क्योंकि article 14 बड़े ही विस्तरत शब्दों में बड़े ही broad general terms में ये कहता है कि every person in this country will have equal protection of law and equality before law इसका मैं जल्दी से जो article 14 का exact language है वो आपके सामने पहले पर देती हूँ article 14 ये कहता है कि equality the state shall not deny to any person पहला बात जो गौर करने वाला है वो ये कि article 14 सिर्फ भारत के नागरिकों के लिए नहीं है ये any person की बात करता है मतलब भारत में रह रहे है ऐसे भी लोग जो भारत के नागरिक नहीं है जो भारत में केवले temporary समय के लिए रह रहे हैं उनके साथ भी समानता का व्यहवार करना जरूरी है तो article 14 क्या कहता है पहले इसकी भाषा देख लेते हैं अंग्रेजी में और फिर जल्दी से हिंदी में English में the state shall not deny to any person equality before the law or equal protection of law within the territory of India जी हाँ इसमें डो अलग-अलग phrases use हुए हैं पहला है equality before the law और दूसरा है equal protection of law यदि आपने कानून की पढ़ाई नहीं करी है तो आपको लगेगा ये एक जैसे ही तो शब्द sound कर रहे हैं इन में अंतर क्या है उस पर भी मैं आऊंगी लिकिन समानता का अधिकार इसको हिंदी में इस प्रकार से समझेगा कि राज जो है वो भारत की छेत्र सीमा में किसी भी प्रकार से कानून की समानता का उलंगन नहीं कर सकता और कानून हर व्यक्ती वर्ग को बराबर से या समानता का दर्जा देगा यह हुआ पहला मौलिक अधिकार जो दूसरा मौलिक अधिकार भारत के सम्विधान में है वो है जीहां एक्स्प्रेशन का या अभिव्यक्ती का जिसे आर्टिकल 19 में जो है वो दिया गया है और तीसरा अधिकार यह कि भारत में जो अलपसंख्यक है जो माइनॉरिटीज है उनका ये अधिकार है कि वो कोई सैक्षिनिक संस्थान यदी चलाना चाहें तो चला सकते हैं यदी वो गवर्मेंट एड़ेड है तो भी ठीक है यदी अनेड़ेड इंस्टूशन भी चलाना को उसकी प्रैक्टिस कर सकें लेकिन ये जो अधिकार है कि आप अपनी संस्कृति आप अपनी भाशा आप अपनी धर्म जैसे चाहें उसको वैसे प्रैक्टिस करें जब तक कि किसी और व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का आप हनन ना करें ये सिर्फ अलपसंख्यकों का अध का अधिकार, आपको अपना धर्म प्रैक्टिस करने का अधिकार, आपको अपनी अभिव्यक्ती का अधिकार, आपको किसी भी सेक्षनिक संस्थान को चलाने का अधिकार, यह जो अलग-लग तरे के अधिकार हैं, क्या यह आपस में भी कई बार विरोधा भासी हो सकते हैं, जै लिताय हैं, उनके culture को लेकर उस पर कहीं न कहीं ठेस लगती है और एक प्रकार से जो फिल्म बनाने वाले थे, उनका ये कहना था कि ये उनकी अभिव्यक्ती का अधिकार है तो क्या होता है जब दो मौलिक अधिकार जिनें Samviddân बराबर से सुरक्षित करता है भारत में रह रहे हैं लोगों के लिए जब इनका आपस में टकराव होता है तब सुप्रीम कोट हमारे न्याले और समविधान इसको कैसे देखते हैं इस पर भी हम आएंगे लेकिन आज इस छोटे से विडियो को खत्म करने के पहले मैं एक छोटी सी कहानी अपको समझाना चाहती हूँ बताना चाहती हूँ मेरे पीछे आप देखते हैं कि लेडी ओफ जस्टिस का एक चितर बना हुआ है जी हां लेडी ओफ जस्टिस या जिसे हम कहते हैं जस्टीशिया उनका नाम है ये एक प्रकार से न्याए की देवी मानी जाती है पहली बार यह symbol Lady of Justice का देखा गया इतिहासकारों की अनुसार रोम में. रोम के पहले यह सबसे पहले जो आया था वो था मिस्र में और मिस्र में आने के बाद देखने के बाद थोड़ा सा सवरूप अलग था मिस्र में लेकिन उसकी बाद यह उत्तर की तरफ कया पूरवी यॉरप में और फिर आया रोम में. लेकिन रोम से पॉपलर हुई Lady of Justice और Lady of Justice का जो एक सिंबल है वो अलग अलग थोड़ा सा तो अलग अलग कंट्रीज में हलका हलका सिंबलिजम में डिफरेंस आता है लेकिन तीन चीज़ें कामन होती है पहला कि Lady of Justice के हाथ में एक तलवार है दूसरा उनके दूसरे हाथ में एक तराजू है जिसे हम कहते हैं Scales of Justice और तीसरा कि Lady of Justice की आँखों पर पट्टी बंदी हुई है कई बार ये लोग कहते हैं कि क्या न्याय व्यवस्था क्या न्याय की देवी अंधी है इस बात को समझना जरूरी है क्योंकि ये मौलिक अधिकारों के लिए बहुत जादा महत्वपून है जो Lady of Justice की तलवार है वो ये बताती है कि यदि आप किसी कानून का उलंगन करेंगे तो राज्य के पास ये शक्तियां है कि आपको डंडित किया जा सके ये ये भी दर्शाता है कि कानून की तलवार के उपर या न्याय की तलवार के उपर कोई भी व्यक्ति नहीं है चाहे वो कितना ही समाज में अपने आपको powerful क्यों ना माने सब ही लोग जो है वो उस तलवार के नीचे है दूसरी चीज़, skills of justice यह तराजू यह दिखाता है कि जब कभी भी कोई भी न्याले दो पक्षो को सुन रहा है तो अपना तर्क लगाएगा, दोनों पक्षो को बराबर से तवजू देगा और उन दोनों पक्षो पे जल्दबाजी में कोई decision नहीं लेगा सो समझ कर दोनों पक्षो को सुन कर बिना किसी जल्दबाजी के और समानता का अधिकार देकर उनकी बात को सुनेगा और फिर अपना कोई judgment सुनाएगा और तीसरी, सबसे interesting बात, Lady of Justice की symbolism में जी हाँ, उनकी आँख पर बंधी पट्टी जब पहली बार रोम में Lady of Justice आई तो उनकी आँखों पर पट्टी नहीं थी यह जो blindfold Lady of Justice की आँखों पर आया, यह बाद में, कहीं बाद में जो है वो देखा गया लेकिन इसका symbolism क्या है? इसका symbolism है कि न्याय की देवी के सामने कोई भी व्यक्ति, किसी लिंग का, किसी धर्म का, चाहे वो majority group का हो कहीं का भी रहने वाला हो, यह सब लोगों को न्याय की देवी बराबर से देखेंगी, उनमें पक्षपात नहीं करेंगी तो न्याय के सामने सब बराबर हैं, इसी बात को सम्विधान ने कहा अनुच्छे 14 या Article 14 में अगले विडियो में मैं आपको विस्तरत से समझाऊंगी कि आर्टिकल 14 में यह जो दो फ्रेज़ेज हैं, equality before law और equal protection of law इनका क्या माइना है और बताऊंगी कि कैसे सुप्रीम कोट ने अलग-अलग judgments में Article 14 को ना सिर्फ apply किया है, लेकिन इसमें एक test भी lay down किया है कि राज जब कोई ऐसा कानून बनाता है, जिसमें दो अलग-अलग वरगों को अलग-अलग treatment दिया जाता है तो क्या वो Article 14 के अंदर असमवधानी घोशित होगा या नहीं, इसके लिए क्या test है, इस पर भी बात करेंगे अगले विडियो में Article 14 में आपको ये विडियो कैसे लग रहे हैं, क्या इन में सुधार किया जा सकता है, और क्या इन विडियो में आप अडिशन में देखना चाहेंगे, ये सब कुछ मुझे बताएं, comment box में, देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, मैं अधिवक्ता आपनी बन सेगू झाल